Good morning students. आज हम पढ़ेंगे आरओ भाग एक से जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा रचित पाठ भारत माता। भारत माता पाठ पढ़ने से पहले हम जवाहरलाल नेहरू जी का एक संक्षिप्त परिचय प्राप्त कर लेते हैं। स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी का जन्म 1889 में इलाहाबाद, उत्तर प्रदेश में एक संपन्न परिवार में हुआ था। इनके पिता इलाहाबाद के एक बहुत बड़े वकील थे। नेहरू जी की प्रारंभिक शिक्षा घर पर तथा उच्च शिक्षा इंग्लैंड के हैरो तथा कैम्ब्रिज में हुई थी। इंग्लैंड से वकालत करने के बाद ये गांधी जी से बहुत प्रभावित हुए, जिसके कारण पढ़ाई बीच में छोड़कर स्वतंत्रता आंदोलन में जुट गए। सन 1929 में नेहरू जी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के अध्यक्ष बने और उन्होंने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की। सन 1947 में नेहरू जी स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बने तथा अंत तक भारत के निर्माण में जुड़े रहे। इनकी प्रमुख रचनाएँ हैं मेरी कहानी, जो इनकी आत्मकथा है, विश्व इतिहास की झलक, हिंदुस्तान की कहानी, पिता के पत्र, पुत्री के नाम, जो कि इन्होंने श्रीमती इंदिरा गांधी जी को लिखे थे, हिंदुस्तान की समस्याएँ, स्वाधीनता और उसके बाद, राष्ट्रपिता, भारत की बुनियादी एकता, लड़खड़ाती दुनिया, जो इनकी लेख और भाषणों का संग्रह है। सन 1964 में नेहरू जी का देहावसान हो गया था। आज हम पढ़ेंगे नेहरू जी द्वारा रचित पाठ भारत माता, जो कि हिंदुस्तान की कहानी का पांचवा अध्याय है। अंग्रेजों से, अंग्रेजी से इसका भाषांतर हरिभाऊ उपाध्याय जी ने किया है। इसमें पंडित नेहरू ने बताया कि किस तरह देश के कोने-कोने में आयोजित जलसों में जाकर वे आम लोगों को बताते थे कि अनेक हिस्सों में बटा होने के बावजूद भी हिंदुस्तान एक है और इस अपार फैलाव के बीच एकता के क्या आधार हैं, क्यों भारत एक है जिसके सभी हिस्सों को की नियति एक ही तरीके से बनती बिगड़ती। यही पूरे पाठ की विषय वस्तु है।
तो अब हम समझते हैं पाठ भारत माता। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने पाठ के प्रारंभ में जैसा कि बताया कि वे अक्सर जलसों यानी समारोहों और उत्सवों में जाते रहते थे। पाठ का प्रारंभ भी उन्होंने इस तरीके से किया है। जलसा क्या होता है? जहाँ बहुत भीड़ होती है, जहाँ बहुत सारे लोग एकत्रित होते हैं, जहाँ भाषण वगैरह होता है, लोगों के बीच में आकर अपने अपने विचार रखे जाते हैं। तो ऐसे ही जलसे में जब नेहरू जी जाते थे तो लोग क्योंकि उनसे बहुत प्यार करते थे तो उनके भाषण को बहुत ही ध्यान से, लगाव के साथ सुना करते थे। नेहरू जी कहते हैं कि गांव के लोग शहर की अपेक्षा जो है बहुत सादगी वाले होते हैं और प्रेम से भरे होते हैं तथा कई बातों का वो क्या करते हैं, बड़े आराम से अनुकरण भी कर लेते हैं तथा शहर के लोग कुछ ज़्यादा ही सयाने होते हैं। अब उन्होंने अपनी बात का आरंभ क्या किया कि जब मैं इन जलसों में जाता था तो अपने सुनने वालों को हिंदुस्तान या भारत की मैं उनसे चर्चा करता था। भारत एक संस्कृत शब्द है। भारत का नाम भरत के नाम पर पड़ा है, जो कि शकुंतला के पुत्र थे। तो इस तरीके से जब नेहरू जी अपनी बात को समझाते हैं और कहते हैं कि जब मैं जलसों में जाया करता था, वहाँ पर विभिन्न प्रकार के लोग मिलते थे, कुछ गांव के, कुछ शहर के। शहरी लोग भिन्न होने के कारण वे विशेष रूप से किसानों से अपने देश और आज़ादी से संबंधित चर्चा किया करते थे। वे उन्हें बताते थे कि जिस देश की आज़ादी के लिए वे प्रयास कर रहे हैं वह उत्तर से दक्षिण तथा पूर्व से पश्चिम अनेक विशेषताएं होने के बावजूद भी एक है और वहाँ के लोगों की समस्याएं भी लगभग एक सी हैं, चाहे उत्तर से दक्षिण चाहे पूरब से पश्चिम। वे उन्हें खैबर दर्रे से लेकर कन्याकुमारी तक का हाल बताते थे। वे कहते थे कि देश के सभी किसान उनसे एक ही सवाल करते हैं कि गरीबी, कर्ज, पूंजीपतियों द्वारा शोषण, जमींदार, महाजन, कड़े लगान, सूद, पुलिस के अत्याचार और विदेशी शासन, ये सभी जो है एक जैसी ही समस्याएं उनके सामने हुआ करती थी कि चाहे वो पूरब जाए चाहे पश्चिम जाए, एक सी समस्याएं। नेहरू जी ने कोशिश की कि भारतवासी पूरे हिंदुस्तान के बारे में सोचें तथा विदेशी शासन से छुटकारा पाएं।
और इस तरीके से वो कहते हैं कि अपनी बातचीत में चीन, स्पेन, अबिसीनिया, मध्य यूरोप, मिस्र और पश्चिम एकता में होने वाले संघर्षों का भी वर्णन किया करते थे। जब वो बातें करते थे तो दूसरे देशों के बारे में भी बताया करते थे कि किस तरीके से वहाँ पर आंदोलन हुए, संघर्ष हुए और इसकी जानकारी वो हिंदुस्तान में आकर कहते थे कि मैं उन्हें सोवियत यूनियन में होने वाली अचरज भरी तब्दीलियों का हाल भी बताता, कहता कि अमेरिका ने कैसे तरक्की कर ली और ये काम आसान नहीं था जैसा कि मैंने समझ रखा था और वैसा मुश्किल भी नहीं था। इसकी वजह थी कि हमारे पुराने महाकाव्यों और पुराणों की कथा कहानियों ने, जिन्हें वे खूब जानते थे, उन्हें इस देश की कल्पना करा दी थी और हमेशा कुछ लोग ऐसे मिल जाते थे जिन्होंने हमारे बड़े बड़े तीर्थों की यात्रा कर रखी थी और जो हिंदुस्तान के चारों कोनों पर हैं। अब वो क्या करते थे कि जब दूसरे देशों का वर्णन करते थे तो कहते थे कि लोगों को समझाना आसान नहीं था, परंतु कठिन भी नहीं था। इसका कारण था कि किसानों ने पुराने महाकाव्यों तथा पुराणों की कथा कहानियां पढ़ रखी थी। कुछ ने तीर्थ यात्राएं भी करी हुई थी। इस बहाने वे देश के चारों धामों की यात्रा कर चुके थे। कुछ सिपाहियों ने बड़ी बड़ी लड़ाइयों में भी हिस्सा लिया था। कुछ लोग वर्ष 1930 में आई आर्थिक मंदी के कारण दूसरे देशों को जानते थे। इन सभी कारणों के चलते भारतीयों को दूसरे देशों के बारे में बताना नेहरू जी के लिए सरल हो गया था। अब क्या है कि नेहरू जी जब वहाँ उनके बीच में जाते थे तो सबसे पहले वो लोगों को बताया करते थे कि क्या है भारत माता और भारत माता का अर्थ शब्द की व्याख्या किया करते थे। अनेक बार वो कहते हैं कि जब मैं जलसे में पहुंचता तो मेरा स्वागत किया जाता भारत माता की जय के नारे के साथ और बड़े जोर शोर से के साथ। और जब मैं अचानक पूछ बैठता कि ये भारत माता कौन है, मैं किसानों से पूछता कि नारे में आई भारत माता क्या है, कौन है ये, तो प्राय इस बारे में उनको जानकारी नहीं होती। तो तभी उन्हें एक हट्टे कट्टे किसान ने बताया कि भारत माता का अर्थ भारत की धरती से है। तो कहते कि जब उसने कहा कि भारत माता का अर्थ भारत की धरती है, तो मैंने उससे पूछा कौन सी धरती? जो तुम्हारे गांव की धरती है, जो तुम्हारे जिले की धरती है, तुम्हारे सूबे की धरती है या पूरे देश की धरती है? इस पर किसान फिर हैरान रह जाते थे और सब एकदम से चुप हो जाते। तो नेहरू जी उनको बताया करते थे किसानों को कि हिंदुस्तान वह सब तो है ही जो वो सोचते हैं, बल्कि वो उससे भी कहीं अधिक है। यहाँ के नदी, पहाड़, जंगल, खेत और करोड़ों भारतीय मिलकर ही भारत माता कहलाते हैं। भारत की माता का जय का मतलब ये नहीं, ये है कि इन सब की जय है।
वे हिंदुस्तान के भारत माता की जय से अभिप्राय लोगों को ये समझाते हैं कि जो लोग हिंदुस्तान में रहते हैं वे सभी भारत माता हैं। और जब नेहरू जी ये बात बताते हैं तो लोगों के चेहरे पर एकदम से चमक आ जाती है आंखों में, उन्हें लगने लगता है मानो उन्होंने बहुत बड़ी कोई खोज कर ली। और जब वे स्वयं को भी भारत माता का अंग समझने लगते हैं। नेहरू जी ने अपने इस अंश से देशवासियों में देशभक्ति की भावना जगाने के लिए ही उनसे भारत और भारत माता संबंधी बातें कही की और क्या कहा, उन्हें भारत माता और उसकी जय का अर्थ बताया कि जो लोग हिंदुस्तान में रहते हैं वे सभी भारतवासी और भारत माता हैं। उन्होंने किसानों का संबंध पूरे देश से जोड़ा, उन्हें बताया कि वे भी भारत माता के अंग हैं और पूरा देश उनका अपना है। इस प्रकार उन्होंने जन जन के मन में देशभक्ति जगाने का प्रयास किया और अपने प्रयास में लगभग नेहरू जी सफल भी हुए, क्योंकि जैसे जैसे उन्होंने लोगों को बताया कि तुम इस भारत माता के अंश हो, एक तरह से तुम ही भारत माता हो। और जब उन्होंने इस विचार को उनके मन में बिठाया तो देखा कि किसानों की आंखों में चमक आ गई। इस तरह मानो उन्होंने जैसे कोई बहुत बड़ी खोज कर ली कर ली होगी कि हम नहीं, हमारे गांव की धरती नहीं, हमारे जिले की धरती नहीं, सूबे की धरती नहीं, हिंदुस्तान की धरती नहीं, बल्कि हम सब भारत माता के ही अंश हैं। हम हमसे ही भारत माता है और हम में ही भारत माता है। बच्चों, ये था पाठ जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा रचित भारत माता। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा। अगली कक्षा में एक नए पाठ के साथ हम फिर उपस्थित होंगे। धन्यवाद।